Hello friends, welcome to Neelskitchen. और आज हम बनाएँगे Masala Paratha, जो कि खाने में इतना स्वादिष्ट है कि आप इसे रोल करके बिना चटनी, दही या फिर अचार के खा सकते हैं। तो आइए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो Masala Paratha बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है 250 ml के कप में दो कप गेहूँ का आटा और अब इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई कप बेसन, डेढ़ छोटे चम्मच जीरा। जीरा के साथ आप आधा छोटे चम्मच अजवाइन का भी यूज़ कर सकते हैं। फिर ऐड करेंगे एक छोटे चम्मच कसूरी मेथी, जिसे कि मैंने ड्राई रोस्ट करके क्रश कर लिया है। आधा छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, दो बड़े चम्मच बारीक कटी हरी धनिया की पत्ती, आधा छोटी चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। अगर आपके पास पेस्ट ना हो तो अदरक लहसुन को क्रश करके भी यूज़ कर सकते हैं, और नमक स्वादानुसार। और अब इन सारी चीज़ों को हाथ से अच्छी तरह से मिला लेंगे। और अब इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका डो तैयार करेंगे। तो यहाँ पर हम जो डो तैयार करेंगे वो नॉर्मल जैसे पराठे का डो होता है वैसा तैयार करेंगे। तो देखिए पराठे का डो बनकर तैयार है। अब हम इसे किसी बर्तन से ढककर आधा से एक घंटा सेट होने के लिए छोड़ देंगे। आधा घंटे के बाद बर्तन हटा देंगे और हाथों में थोड़ा घी लेकर इसे मसलेंगे। ऐसा करने से पराठा अंदर से नरम और बाहर से क्रिस्पी बनता है। तो देखिए इस तरह से ये डो सॉफ्ट हो गया है। अब हम इसका पराठा बनाएँगे। अब हम डो को इक्वल पोर्शंस में डिवाइड कर लेंगे ताकि सारे पराठे एक साइज़ के बने। तो यहाँ पर दो कप गेहूँ के आटे से आप 9 से 10 पराठे बना सकते हैं। तो पराठा बनाने के लिए सबसे पहले आटे के एक बॉल को लेकर हाथों से उसे जरा सा रोल कर लेंगे और फिर उसे दबाकर फ्लैट कर लेंगे और उसमें थोड़ा सा आटा लगाकर पहले उसकी छोटी सी रोटी बेलेंगे। फिर उसमें जरा सा घी या तेल लगाएँगे। फिर उसे इस तरह से फोल्ड कर लेंगे और फिर से थोड़ा सा घी लगाएँगे। फिर इसे इस तरह से फोल्ड करके थोड़ा सा आटा दोनों साइड लगा लेंगे और फिर इसे रोल करके पराठे का शेप देंगे। एक साइड मैंने गैस पर तवे को गर्म करने के लिए रखा है। अब हम पराठा सेकेंगे। तो यहाँ पर तवे को मैंने हाई फ्लेम पर गर्म होने के लिए रख दिया था और अब तवा मीडियम हॉट हो चुका है। तो मैं पराठे को डाल दूँगी और बस एक साइड से हल्का सिकने के बाद हम पराठे को इस तरह से पलट देंगे। फ्लेम को मैंने यहाँ पर मीडियम पर रखा है और अब हम इसमें घी लगा देंगे। एक तरफ घी लगाने के बाद अब हम पराठे को पलट देंगे और इस तरफ भी घी लगा देंगे और फिर इसे इस तरह से दबा दबा कर सेक लेंगे। तो इस तरह से दबा दबा कर सेकने से पराठा क्रिस्पी बनता है।
तो आप जब भी पराठा बनाएं उसे बीच से ही नहीं बल्कि साइड से भी प्रेस करें ताकि पराठा अच्छी तरह से सिक जाए और अच्छा क्रिस्पी बने। तो देखिए पराठा अच्छी तरह से सिक चुका है। तो अब हम इसे गर्मा गर्म सर्व करेंगे। तो इस तरह से Masala Paratha बनकर तैयार है। आप भी इसे अपने घर पर ज़रूर ट्राई करें, ये खाने में बहुत ही यमी बना है। मेरी बनाई हुई ये रेसिपी अगर आपको पसंद आई हो तो रेसिपी के नीचे Like का बटन प्रेस करना ना भूलें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल बटन को दबाना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.